नमसकार, गायतरी जोतिसके इंद्र में आप सबी लोग का स्वागत है, आप लोग के लिए हमें साही जोतिसासी जुड़ी महत्यपून जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रशारित करते रहते हैं, जोतिसास्ति के हर्विदा से संबंधी जानकारी हम आप लोग के लेकर हो जाते हैं, जब यह ग्रह हमारी राशी में आते हैं, इनकी महादसा आवारे उपर पर पर आती है, तो हम लोग जोतिस्यों के पंडितों के चक्कर लगाने शुरू कर देते हैं, और उनसे समाधान ढूड़ने में लग जाते हैं, बात कर रहे हम राहुग्रह के बारे में, राहुग्रह के लिए हम ठेव सारे उपाई आप लोग के बीच लेकर आये हैं, ठेरों उपाई जोतिसास्तर में बताये गए हैं, ऐसे सरल सिद्ध उपाई जिन्हें आजमा कर लोग अपनी पीडा को दूर कर सकते हैं, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि अच्छे अच्छे ब इजातक करता है, तो कितना भी भेंकर राहु क्यों नहों, बेकाबू राहु क्यों नहों, वह राहु भी काबू में आजाता है, उपाई अत्यंत सरल हैं, आपको बताएंगे, किन्तो राहुग्रह के बारे में दो बातें और कर लेते हैं, राहुग्रह की जब पीडा का वर्डन करते हैं, बुद्या विहीन मति विब्रम चर्व सुन्यम, बिस्वम याति विस्मापत मृत्ति तुल्यम, व्यादि वियोग धन हानि विसानी चैयो, राहो दसा सर्जती, जीवती ससैयम चो, राहो की जब खतनाग दसां हमारे उपर पर पे आते हैं, जब खतनाग तो हमारा जीवन भी संकट में पढ़ जाता है केहने का अर्थ है कि ब्यक्ति अपनी जीवन लीरा समाप करने तक की स्थिति में आ जाता है किन्तो, इस उपाई को करने के पसित चाथ कैसा ही राहु क्यों न हो कितना ही खराब फल क्यों न दे रहा हो वो राहू भी सांत हो जाता है और कहीं न कहीं उसका सुबफल भी जहां सांत हो जाता है तो उसके बाद सुबफल भी राहू ग्रह में देता है जो तिस सास्तर में बताया गया है कि किसी पत्थर पे आप सपेच चंदन जो सपेच चंदन मिलता है उसको गंगाजल गोमूत्र या इसके अलावा सूर्य ग्रहण या अमावास्या या चंद्र ग्रहण के दिन होने वाली बारिस जानि ग्रहण के दिन वा अमावास्या के दिन होने वाली बारिस का पानी एक अठा कर लें इन तीनों मैंसे किसी का भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं तीनों चीज़ें मिल गई तो सोने पे सुहागा तो उस पानी से जानि गोमूत्र मिला लीजिए गंगा जल मिला लीजिए और अमावासिया ब्या ग्रहन के दिन का जो बरसात का पानी है उस पानी को मिला कर किसी पत्थर पे चंदन को खिसिए उसका थोड़ा सा लेप बना लीजिए और 108 बार राहुग्रह का मंत्र जापते जापते आप इसको खिस लीजिए चंदन को पत्थर पे अब 108 बार क्योंकि आप गिस रहे होंगे तो आप गिंतो सकते नहीं है तो एक माला 108 की लगबग लगबग 5 मिनट में हो जाती है तो ध्यान रखना है कि 5 मिनट तक आपने ओम रा राहुए नमा मंत्र ओम रा राहुए मंत्र के साथ इस चंदन को पत्थर पे किस्ते रहना है अब इसके बाद जो लेप आपका बन जाता है तो उस लेप को तेल बताया गया है पिसे इस तोर पर हम सरसों का तेल का इस्तेमाल करते हैं तो गले से नीचे के हिस्से में तेल में इस लेट को मिलाकर प्रातरकाल नहने से पहले पूरे सरीर में मल लीजिए और उसके बाद इस्नान करिए नियमित 108 दिन तक ऐसा करने से कैसी भी राहुग्रह की पीडा हो वो दूर हो जाती है पहले ही आपको असर देखने में आ जाएगा अब बहुत से लोग कहते हैं कि हम लोगों को उपाई बताते हैं तो उस समय कि क्या हम इसको रोज घिसे हैं या एक बार घिसके रख सकते हैं आप घिस के इसको रख भी सकते हैं, दो-चार दिन चल जाएगा आपका, उसके बाद पुनह इसको आप घिस सकते हैं, चार-पांच दिन रखने के बाद, अब लोग कहते हैं कि हम कब से इसे सुरू करें, तो सुरू करने के लिए सबसे बढ़िया वार, सुक्रवार, जो कि र प्रहन के जल में, पत्थर पे चंदन के साथ इसे किसे, और पांच मिनट तक, लगबग पांच मिनट में 108 की माला हो जाती है, ओम, रा, रा, हुए, नवा, मंतर के साथ घिसते रहिए, पांच मिनट का समय ले लिजिए, बस, उसके बाद इस लेट को, विशेश तोर पर सरस ही आपको इसका चमतकारिक परिणाम देखने में आएगा, क्योंकि यह सिद्ध उपाय है, और बहुत से लोगों को हम यह उपाय बताते हैं, क्योंकि उपाय तो हम बताते रहते हैं, जब आदमी कहता कि भई, उस उपाय से हमें असर नहीं हुआ, तो तब अंत में थोड़ा हैं, सिद्ध उपाय है, और ज़्यादा कठिन भी नहीं है, चीज़ें गंगाजल ना मिले, यह अमावास्या या ग्रहन का जल ना मिले, किन्तु गोमूत्र तो सुलब हो जाता है, गंगाजल भी सुलब है, तो उसमें गिस यह चंदन मिल जाता है, सपेज चंदन मार्केट म हैं, और पत्थर आप रख लीजिए, हाँ, एक चीज़ और है, और उस पत्थर को उल्टा करके रख दीजिए, किसने के पस साथ पत्थर को उल्टा करके रख देना है, अब जिस दिन किसे हैं, उसी दिन उस पत्थर को सुल्टा करना है, घर में कहीं पर भी पवित्र या रख सकते हैं, क्यानि कि गिसने के पसा जो पत्थर आपने उपर साइट से गिसा, तो पत्थर को गिसने के पसा उल्टा करके आप रख दीजिए, पूरी विश्वास के साथ और पूरी उम्मीद के साथ हम कहते हैं, कि आपको इसका चमतकारिक प्रतिफल अवस्य ही देखने मा अठार दिन के बीतर भी इसका प्रतिफल रिजल्ट आपको देखने में आ सकता है, 108 दिन तक तो इसको करना ही करना है, ताकि कभी भी राहुग्र की पीड़ा जीवन में आपको सताए नहीं, और जहां अतक होगा राहुग्र का सुबफल भी आपको प्राप्त होना सुरूर हो जाएगा, भले ही वो किसी भी भाव में बैटे हो, त्रिक भाव में क्योंना बैटे हो, तीन, छे, आठ, बार इन भाव में क्योंना बैटे हो, दुसरे भाव में क्योंना बैटे हो, मारक क्योंना बन गए हो, जो अच्छे भाव में बैट कर भी कभी राहुग्र फल नही हुए हैं कि जो लक्षणों के अनुसार जिनके पार डेट ऑब बर्थ टाइल प्लेस आधी नहीं होता है कुछ ऐसे लक्षण जो कि राउग्र से संबंदित होते हैं ऐसे लक्षण भी अग्यदी आप में तब भी आप इस उपाय को आजमा सकते हैं अत्यांत चमतकारी प्रति जिस्यों को दिखाएं जिनको आप जानते हैं या जिन पर आप विश्वास करते हैं तो जानिए हमारे ग्रह कैसे हैं किस ग्रह से संबंदित हमें पीडा है अच्छा समय भी चल रहा है तब भी पत्रिका दिखानी चाहिए जो तिस्षास्तर कहता है और बुरे वक्त में तो महादसा के अनुसार मुझे पिडित करने वाला है वो उससे पहले ही उपाई करना शुरू कर देता है बहुत से लोग ऐसे होते हैं हमें दिखाते हैं जो अच्छा समय चल रहा होता है पिर खाली वैसे ही चैचै मैने में भी लोग दिखाते हैं कि कहीं आगे को क्या चल रहा है अब बुरे वक्त में दिखाएंगे तो वैसे भी बुरा वक्त चल रहा होता है आज भी परिसान होता है और उस समय पर उपाई भी एक प्रकार से बनोबल टूटावा होता है करता है तो वहां पर उपाई भी उसके थोड़े कम ही सक्षस्पुल होते हैं लंबे समय तक कर कराना अपनी सुरक्षा करने के लिए चाता आदी ले लेना पाकी हम है बरसात से तो हम बच नहीं सकते हैं कहीं न कहीं चीटे जो रहेंगे पाउं में भी पढ़ेंगे लेकिन कम पढ़ेंगे चाता नहीं होगी शत सही नहीं होगी तो पूरा भीग जाएंगे बस वही तो जरूर आगे बढ़ा कर सेयर कर सकते हैं, नहीं लोगों से आगरे रहता है, कि आप हमारे एपिसोडों को देखिए पूरो में जो प्रसारित हैं, उसके बाद निर्णए लीजिए, आपको अच्छा लगता है, तो गायतरी जोतिसके इंदर के साथ जुड़े हैं, चैनल को